परवल उत्पादक किसान बड़ा ही असमंजस में हो जाते हैं जब उनके खेतों में फल का सड़ना शुरू हो जाता है। फल सड़ने की वजह दो तीन होते हैं जिसकी वजह से फल का सड़न होता है। जैसे पहला जो फल सड़ने के कारण होता है उसमें नर और मादा पौधों के जो औसत होना चाहिए, यदि औसत में नहीं है तो पर परागण की क्रिया इसमें नहीं हो पाती है, परागण नहीं हो पाता है, जिसके वजह से फल छोटे से साइज़ से थोड़ा बड़ा होने के बाद ही पीला होकर के वो सूख जाता है। इसके अलावा फल मक्खी के अटैक होने से भी ये फल पीले पड़ते हैं, सूख जाते हैं। इसके अलावा एक फफूंद के वजह से भी इसमें फल पीले पड़ते हैं और कई बार फल सफ़ेद होकर के भी उस पर छोटे-छोटे आपको दाग भी दिखाई देंगे। ये कोलेटोट्राइकम की वजह से ऐसा समस्या आता है, एक फफूंद होता है जिसकी वजह से ये समस्या आता है। तीनों के अलग-अलग उपाय किए जाएं तो अच्छा रहेगा। जैसे नर और मादा का अनुपात पौधे फसल में पूरे खेत में दस और एक का होना चाहिए। यदि दस मादा आपने लगाया है, मादा पौधा लगाया है तो एक नर पौधा ज़रूर लगाना चाहिए और इनको भी आपस में रैंडम कह सकते हैं कि जहाँ तहाँ मिक्स करके ये पॉपुलेशन होना चाहिए, ताकि जब पुष्पन की कार्यक्रम उसमें फसल में शुरू हो तो आसानी से ये परागण की क्रिया हो सके। और तीसरा जो फफूंद की वजह से होता है, इसके लिए आप कोई भी अंतर प्रवाही फफूंदनाशी दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे रिडोमिल का आप इस्तेमाल कर लें, मैंकोजेब प्लस मेटालैक्सिल जो मिक्स कॉम्बिनेशन की दवा आती है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोलकर यदि इसका छिड़काव करते हैं तो निश्चित रूप से आपका ये फल सड़ने की जो समस्या है दूर होगी। और इसके अलावा आप कार्बेंडाजिम एक ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल करके छिड़काव कर सकते हैं। एमी स्टार आधा एम एल प्रति लीटर पानी में घोल कर आप छिड़काव कर सकते हैं। ऐसे स्थिति में आपका फसल निश्चित रूप से सुरक्षित रहेगा।